सिनेमा की दुनिया में कुछी किर्दार रौकी की तरह प्रतिश्चित हो पाए हैं अधिकतर प्रशंसक सिल्वेस्टर स्टेलोन की अधाकारी को याद करते हैं जो अमेरिकी फिल्म सिरीज में रौकी बलबुआ के रूप में दिखाई दी थी लेकिन सालों के दोरान हमने एक और प्रतिश्चित रौकी का जन्म होते देखा जिससे भारती सुपरिस्टार यश्ट ने अपने ब्लॉकबास्टर फिल्म के जी एफ में निफाया जिसने उन्हें एक सांस्क्रतिक प्रतिक बना दिया स्टेलन और यश्ट दोनों ने ही न केवल रौकी के किरदार को निभाया है बलकि वे सांस्क्रतिक प्रतिक भी बन गए हैं जिने जनता आदर्श मानती है उनके रौकी के प्रदर्शन ने दर्शकों के दिलों की गहराई से छूलिया है इसके पीछे उनका अनोखा करिश्मा, द्रण संकल्प और कच्ची प्रतिभा है स्टेलन का रौकी बलबुआ पहली बार 1976 में सिल्वर स्क्रीन पर आया था जिसमें एक गरीब बॉक्सर की कहानी बताई गई थी जिसे वर्ल्ड हेवीवेट चेंपिन्शिप में मुका मिलता है स्टेलन ने न केवल फिल्म में अभी नहीं किया बलकि इसकी पटकता भी लिखी जिसमें उन्होंने अपने जहास और संगर्श को डाला इस व्यक्तिगत इसपर्श ने रॉकी को एक प्यारा किरदार बना दिया जो दशकों तक जिवित रहा और अमेरीकी सपने का प्रतिक बन गया इसी तरह यश्का रॉकी का प्रदर्शन केजी एफ सीरीज में भारती सिनेमा में तहल का मचा दिया 2018 में रिलीस हुई के जी एफ चैप्टर वन ने दर्शकों को कोलार गोल्ड फिल्ट्स की गठित दुनिया और एक साधारन चुरुआ से लेकर शक्तिशाली ताकत बनने की रॉकी की कहानी से परिचित कराया येश की इस किरदार के प्रती समर्पन और फिल्म की त्रिव कथा ने दर्शकों के दिलों को छूलिया जिससे वह सूपर स्टार्डम की उचाईयों पर पहुँच गए स्टेलोन की तरह ही येश की रचनात्मक प्रक्रियाब ने भी महतपुर्ण भूमी का रही जिसमें उनके व्यक्तित्व और द्रिश्टी कोन ने रॉकी के किरदार को आकार दिया वास्तो में येश ने फिल्म की रचिनात मक्त प्रकृया को संचालित करने के लिए निर्माता का भी रूपधारलण कर लिया है दिल्चस्प बात ये है कि स्टेलों और येश दोनों नहीं अपने रॉकी किरदारों में अपने वैक्तित्व को डाला है इस्टेलोन का रौकी उनकी द्रणता, लड़ाई की भावना और सहस से भरावा है जो हॉलिवुड में उनके अपने सफर को दर्शाता है दूसरी और येश का रौकी उनकी महतुकांशा, द्रणता और अडिक संकल्प को दर्शाता है वह गुण जो भारती फिल्म उद्ध्योक में उनके करियर को परिभाशित करते हैं और अब वेश्विक इस तुर पर धूम मचा रहे हैं अभीनेता और किरदार के बीच ये गहरा संबंद उनकी सफलता और स्थाई अपिल में महतुपुन भुमिका निभा रहा है दोनों अभीनेताओं ने अपने रौकी किरदार में अपना महतुपुन हिस्सा डाला है जिससे यह केवल एक किरदार नहीं बलकि उनकी जीवन यात्रा का प्रतिबिम्ब बन गया है स्टेलोन का रौकी एक संगर्शत अभीनेता से लेकर हॉलिवुड के लिजेंड बनने की उनकी यात्रा का प्रतिख है जबकि यश्का रौकी एक शेत्री स्टार से लेकर राष्ट्री संसनी बनने की उनकी सफलता को दर्शाता है उनके करिश्मा, द्रण संकल्प और कच्ची प्रतिभा के अनोखे मिश्ट्रण ने उनके रौकी के प्रदर्शन को अविस्मरनी बना दिया है जो दुनिया भर के प्रशन सकों को प्रेरित करता है इसी के साथ बने रहे ही राजट्रमा टीवी के साथ ठाने बाद करता है कर दो कर दो